अगर मैं आपको बोलूं कि आपको अपनी कोचिंग में दो से तीन लाख रुपए खर्च करने हैं, उसके बाद आपको एक ऐसी degree लेनी है जिसमें आपका खर्चा पाँच से बीस लाख आएगा और उसके बाद ही आपके तीन परसेंट चांसेस हैं कि आपको एक अच्छी जॉब मिलेगी। तो जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इंजीनियरिंग की, जिसमें हमारे टोटल आठ सेमेस्टर, चालीस सब्जेक्ट्स, हंड्रेड्स ऑफ असाइनमेंट, छह हज़ार से ज़्यादा कॉलेजेस और मात्र तीन परसेंट बच्चे ही एक अच्छी जॉब ले पाते हैं। और अच्छी जॉब का मतलब आठ लाख से दस लाख तक का पैकेज। तो आपको ये थोड़ा स्ट्रेन सा नहीं लगता।
पुणे के आयुक्तालय में इन इंजीनियरों ने 11 दिनों तक धरना भी दिया, इसमें तरह तरह के प्रदर्शन किए, नेताओं से मुलाकातें की, केले बेचे, चाय बेची, degree बेचने का प्रदर्शन किया।
इंजीनियरिंग की पढ़ाई के बाद 80 फीसदी स्टूडेंट, 80 फीसदी स्टूडेंट जिन्होंने बीटेक किया है वो रोजगार के योग्य नहीं होते।
Major mismatch between what is taught in the majority of our engineering colleges and what the marketplace wants. Employers come back and say these people are not qualified to work.
तो ये बात हुई हमारी इंजीनियरिंग की। तो देश में टोटल तीन टाइप के engineer निकलते हैं जब हम पास आउट होते हैं। तो किस टाइप के engineer होते हैं? एक होता है अनएम्प्लॉयबल, मतलब उसके पास ना तो स्किल्स हैं और ना ही उसे जॉब दी जा सकती है। सेकंड टाइप होता है अनएम्प्लॉयड, जिसके पास स्किल्स तो हैं लेकिन उसे जॉब नहीं मिल पा रही है। क्यों नहीं मिल पा रही है? क्योंकि जॉब की शॉर्टेज है। इसी से हमारा तीसरा पॉइंट आता है अंडर एम्प्लॉयमेंट। जब इंडिया में नए नए लॉस बने थे 1991 के बाद, नया फॉर्मेशन बने थे लॉ के, उसमें आईटी इंडस्ट्री बूम हो रही थी और उसी की वजह से पूरे देश में एक क्रेज आया कि चलो यार इंजीनियरिंग करते हैं, इंजीनियरिंग करते हैं। और वही चीज़ हमारे पेरेंट्स के माइंड में बैठ गया कि चलो अपने बच्चे को इंजीनियरिंग कराएंगे। अगर आपने एक कॉमन पैटर्न देखा होगा हमारी सोसाइटी में, एक इस तरीके का स्टीरियोटाइप कर दिया है, अगर आप अच्छे हो पढ़ने में टेंथ के बाद, अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो आपको बोला जाएगा कि आप पीसीएम लीजिए, अगर हाँ आपका मैथ्स खराब है तो आप बायो लीजिए, अगर आप थोड़ा कम करते हैं मतलब आपको निठल्ले से थोड़ा, तो आप कॉमर्स लीजिए, और बिल्कुल ही खत्म है तो आर्ट्स। इस टाइप का माइंडसेट हमारी सोसाइटी में बनाया गया है। और उसके बाद हमको पूरी IIT JEE की जर्नी में झोंक दिया जाता है। वहाँ से हमारे दो से तीन लाख और वहाँ से भी मैक्सिमम बच्चे जो टीयर वन कॉलेज नहीं जा पाते हैं, जिनका वो बोलते हैं IIT, NIT, triple IT और कुछ और कॉलेजेस, जहाँ पे ऑन एवरेज लगभग एक आईआईटी के ऊपर सरकार 500 करोड़ रुपए तक का खर्च होता है। वहीं अगर मैं टीयर थ्री कॉलेजेस की बात करूं, उनका बजट मात्र 20 करोड़ से 25 करोड़ के ही बीच होता है। तो यही एक फैक्टर बनता है कि जहां से एक क्वालिटी बच्चा निकलता है जब आईआईटी से, तो उसको जॉब पाना एक आसान हो जाता है। वहीं एक टीयर थ्री के कॉलेज का बच्चे को जॉब लेना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको अपने बीटेक के चार साल बर्बाद नहीं करने हैं तो आपको क्या करना चाहिए। मैं इसमें सिर्फ आपको पढ़ाई का नहीं बताऊंगा, आपको ऑल ओवर पूरा एक व्यू दूंगा कि आप क्या-क्या कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आपको यही पाथ फॉलो करना है, लेकिन अगर आप ये पाथ फॉलो करते हैं तो मैं आपको कह सकता हूं कि आपको एक अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा। मैं भी उनमें से था जिन्होंने IIT JEE की कोचिंग करी, उसके बाद मैं बीटेक पूरा बर्बाद किया और कोई जॉब नहीं मिली। हम जैसे ही बच्चे फिर प्लेसमेंट गारंटी जैसे कोर्सेज में फंस सकते हैं। तो अपने बीटेक को मैं आपको कहूँगा बिल्कुल बर्बाद मत करना। आज एक आपको छोटा सा प्रीव्यू दूंगा कि आप क्या-क्या कर सकते हैं। जब हम पहली बार कॉलेज में आते हैं फर्स्ट ईयर, अगर आप कोई भी ब्रांच के बंदे हो, ये सबके लिए, जब आप कॉलेज में आते हो तो सबसे पहले आपको चेक करना है, अगर आप टीयर थ्री कॉलेज से हो स्पेशली, कि आपको अपना फ्रेंड सर्कल बहुत ही वाइसली चूज करना है। क्यों करना है? अगर आप कोई गलत बच्चे के संगत में पड़ जाते हो तो आपको कई बार ऐसी चीज़ें भी करनी पड़ेंगी जो आपको सिर्फ दिखने में कूल लग सकती हैं उस टाइम पे, लेकिन आगे जाके आपको नुकसान दे सकती हैं। आप नशा, गलत हरकतें इन चीज़ों में पड़ सकते हैं और जो सिर्फ आपका टाइम वेस्ट करेंगी। इसलिए अपने दोस्तों को सही से चूज करें जब भी आप कॉलेज जाएं। आप मैक्सिमम उन्हीं लोगों के साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करें जो गोल ओरिएंटेड होंगे। जो टीयर थ्री कॉलेज है वहाँ वो बच्चे ढूंढने थोड़ा मुश्किल होता है, ये मैं मानता हूँ, लेकिन आपको ढूंढने पड़ेंगे, आपको जानना पड़ेगा कि इस बच्चा किस टाइप का है, क्या ये पढ़ाई में रुचि रखता है या नहीं रखता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाकी चीज़ें आप बिल्कुल मत करो, पर अपना फ्रेंड सर्कल को अच्छे से चूज करना मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। सेकंड चीज मैं आपको बोलूंगा आपका पैशन, जिसके लिए भी आप पैशनेट हो वो काम आपको करना है, लेकिन उसको अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी बिल्कुल भी मत बनाना। ये नहीं कि आप अगर डांसर हो तो आप बिल्कुल डांसिंग आपने फर्स्ट प्रायोरिटी रख दी है, क्योंकि वहाँ सक्सेस का रेशियो काफी कम है। पढ़ाई को आपको हमेशा ऊपर रखना है एज कंपेयर टू अपने पैशन से। जरूरी नहीं कि अगर आप डांसिंग, सिंगिंग और किसी और एक्टिविटी में अच्छे हो तो आप कामयाब हो ही जाओ, उसको साइड बाय साइड आप कर सकते हैं, उसको टाइम दे सकते हैं। अगर हिट हो गए तो आप पैसा भी बहुत ज्यादा कमा सकते हो, लेकिन आपका प्राइमरी गोल आपकी पढ़ाई होनी चाहिए। ये आप बात दिमाग में याद रखें। तीसरा चीज, अगर आप लड़का है या लड़की है, आप अपने अपोजिट जेंडर से पक्का बात करिए, इससे आपकी पर्सनैलिटी पे बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा, आपकी कन्विंसिंग पावर बढ़ेगी और आपके अंदर भी आपको लगेगा कि आपके अंदर ग्रोथ हो रही है। चौथी चीज मैं जो बोलूंगा कि बहुत लड़के ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि उनकी इंग्लिश सही नहीं है, तो आप कॉलेज आके फर्स्ट ईयर से ही अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स में काम करना स्टार्ट कर दीजिए। ये मत सोचो कि बहुत सारे क्वेश्चन मुझे ऐसा आता है कि इंटरव्यू में क्या इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाँ, इंग्लिश में ही पूछे जाएंगे। तो आप अगर फर्स्ट ईयर से थोड़ा थोड़ा टाइम देते हो, कैसे शुरू कर सकते हो, हॉलीवुड मूवी देख सकते हो टाइम पास के लिए, नोवेल वगैरह पढ़ सकते हो और बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो आप इंग्लिश में कर सकते हैं, लेकिन आपको इस पर भी थोड़ा बहुत काम करना ही पड़ेगा। पांचवा चीज आपका होगा डिस्ट्रैक्शन। डिस्ट्रैक्ट होना बहुत ही इजी हो जाता है जब हम फर्स्ट ईयर में नए नए आते हैं। जब भी मैंने आपको बोला कि आप गलत संगत में पढ़ सकते हैं, कुछ गलत आदतें आपको आ सकती हैं, और फोन ऐसा मुझे ऐसा लगता है ऐसा हथियार है जो हमको डिस्ट्रैक्ट करने में सबसे नंबर एक स्थान पर रहता है हमेशा। ऐसा क्यों होता है? मान लो मैं आपको एक चीज बताऊं, आपने नोटिफिकेशन सारे ऑन कर रखे हैं और अचानक आपको एक मैसेज पॉपअप होता है कि उर्वशी रौतेला ऋषभ पंत की हुई लड़ाई बहस। आप क्या करोगे? पहले आप खोलोगे Instagram, ऋषभ पंत की प्रोफाइल चेकआउट करोगे, उसने क्या बोला, फिर उर्वशी रौतेला का चेकआउट करोगे, फिर सारे मीमर्स के मीम्स देखोगे, फिर आप उससे रिलेटेड यूट्यूब पेज फिर जंप करोगे किस रोस्टर ने क्या बोला है। इस तरीके से आपका पूरा टाइम वेस्ट हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा आपने इतना सारा टाइम वेस्ट कैसे कर दिया। तो आपको अपने फोन को कंट्रोल में रखना है, ज्यादा से ज्यादा अपने नोटिफिकेशन को ऑफ ही रखें, वो ज्यादा आपके लिए अच्छा होगा। और अब आते हैं मेन मुद्दे में पढ़ाई के। जब आप पढ़ाई करने बैठोगे, हम कभी भी, अब पहले तो बहुत बच्चे ऐसे होंगे, तीन चार परसेंट भी बच्चे होते हैं जिनको अपना गोल क्लियर होता है कि उन्हें लाइफ में करना क्या है। आप लाइफ में कैट एग्जाम, यूपीएससी, बैंकिंग, कुछ भी आप फील्ड चूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप में गोल क्लियर नहीं है तो मैं आपको बोलूंगा आप टेक फील्ड में ही आइए। क्यों आइए? क्योंकि यहीं सबसे ज्यादा जॉब रखी गई है अगर आप डेटा भी देखोगे प्रीवियस ईयर का तो सबसे ज़्यादा जॉब्स इसी फील्ड में आई हैं, तो आप ये फील्ड बिल्कुल चूज कर सकते हैं। अगर आपका गोल ऑलरेडी क्लियर है कि मुझे दूसरे फील्ड में जाना है तो आप उसी फील्ड में आगे बढ़ें। तो मैं टेक की बात करूं, अगर आप इरिस्पेक्टिव आप कोई भी ब्रांच से हो तो आपको एक लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी और मैं वो रिकमेंड करूंगा आपको सी प्लस प्लस। आप अपने फर्स्ट ईयर में ये लैंग्वेज सीखें। मैं आपको बहुत ज़्यादा करने को नहीं कह रहा हूँ कि आपको सब कुछ फर्स्ट ईयर में ही कर देना है, तो सिर्फ पढ़ाई के लिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप अपने सी प्लस प्लस लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा ध्यान दें, उसके कॉन्सेप्ट को पढ़ें। फर्स्ट ईयर अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपका मोर देन इनफ है। जब आप सेकेंड ईयर में आएंगे फिर आपको डिसाइड करना है आप आपको किस पाथ में जाना है। क्या आपके कॉलेज में अगर अच्छी कंपनीज आती हैं जो आपको 10 लाख या उससे अधिक का पैकेज ऑफर करती हैं, तो मैं कहूँगा आप प्लेसमेंट फील्ड में ही आइए, आप कैंपस से ही ट्राई करें। या फिर आपको इतना भरोसा है कि मैं कोडिंग करके ऑफ कैंपस प्लेसमेंट भी फोड़ सकता हूँ, तो आप फिर कोडिंग वाले सेक्टर पे ही आइए। लेकिन अगर आप ऐसे बच्चे हैं जिनको खुद पे डाउट है कि मेरे कॉलेज में अच्छी कंपनी आती है नहीं आती है, मेरे कॉलेज में 10 लाख से ऊपर पैकेज मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है, अगर आप अनसर्टेन है तो मैं आपको कहूँगा आप GATE सी एस ई की ओर आइए। ये एक ऐसा एग्जाम है जो आपकी लाइफ चेंज कर सकता है, जिसने मेरी खुद की मेरी लाइफ पूरी तरीके से चेंज करी है, तो मैं भी आपको वही रिकमेंड करूंगा। बिफोर जंपिंग हेयर पहले आप जाइए, इसका सिलेबस देखिए, ओके, उससे रिलेटेड देखिए कि जब आप वो टॉपिक पढ़ते हैं क्या आप वो समझ पा रहे हैं। आपको फर्स्ट चेकअप भी करना है कि क्या मुझे वो टॉपिक समझ आ भी रहा है नहीं आ रहा है। अगर हाँ, अगर आपको आ रहा है वो टॉपिक समझ, तो आप GATE सी एस ई की ओर आइए और इसमें धूम मचाइए। और अगर इनमें से भी आपको दोनों में से कोई नहीं है तो आपको तीसरा ऑप्शन खुद से ढूंढना पड़ेगा कि आप किस चीज में अच्छे हो, आपको कुछ ना कुछ तो करना ही होगा लाइफ में, तो वो उस रिलेटेड कोर्सेज को आप अटेम्प्ट कीजिए और जाइए। सेकंड ईयर में अगर आपने चूज कर लिया कोडिंग वाला फील्ड, तो आपको डीएसए वगैरह अभी से स्टार्ट करना पड़ेगा, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम जो हार्ट ऑफ प्लेसमेंट है, यहाँ से आप सेकंड ईयर में इजी और मीडियम लेवल के क्वेश्चन भी करते हैं तो बहुत है। दो से तीन सौ अगर क्वेश्चन आपने कर दिए डीएसए के सेकंड ईयर में तो मोर देन इनफ है। अगर आप GATE में हैं तो अगर आप GATE से स्टार्ट कर रहे हैं तो आप इसका सिलेबस हो सके तो सेकंड ईयर में ही कंप्लीट कर दें, ताकि अगर आप थर्ड ईयर में जाते हैं वहीं पे आपको एग्जाम देने का मौका मिलेगा GATE सीएसई का। अगर आपने थर्ड ईयर में वो एग्जाम क्रैक कर लिया तो आपका पूरा फाइनल ईयर मस्ती में ही निकलेगा, तो इसलिए आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिट वाला पॉइंट होगा। मान लो अब आप थर्ड ईयर में आ गए, जो कोडिंग वाला बच्चा है अब उसे क्या करना है, उसको आप प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे, प्रोजेक्ट्स पर आपको काम करना पड़ेगा, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे। आपने अगर प्रोजेक्ट बनाए अच्छे, उसका आइडिया कहाँ से लें? सबसे बड़ी बात यह है कि ब्लॉकचेन में करूं, ए I am L करूं और एंड्रॉयड करूं, वेब डेवलपमेंट करूं, कौन सा करूं? तो मैं कहूंगा पहले आप थोड़ा ओवरव्यू ले लीजिए सबका कि हाँ इसमें एग्जैक्टली होता क्या है। टेक्निकल नहीं कह रहा हूं मैं कि इसमें हम एग्जैक्टली करते क्या है। अगर आपको वो चीज़ इंटरेस्टिंग लगती है, देखो जॉब सबसे मिलेगी, कोई भी प्रोजेक्ट बनाओ उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि मैं ये वाला फील्ड चुनूं, ये वाला फील्ड चुनूं, लेकिन प्रोजेक्ट बनाना कंपलसरी है। वो ज़्यादा मेन मोटिव आपको होना चाहिए, मुझे एक अच्छा खासा प्रोजेक्ट मुझे अपने रिज्यूमे में डालना है। तो थर्ड ईयर में आपका पूरा रिज्यूमे बिल्डिंग चलेगा। और साथ ही साथ एक चीज पे और ध्यान रखना, अपने सीजीपीए आपको अच्छा ही रखना है। ऐसा मत करना कि आपने अपना सीजीपीए बिल्कुल बेकार कर दिया। सीजीपीए अच्छा मेंटेन, मैं ये नहीं कर रहा आपको टॉप मानना है, लेकिन मीडियम लेवल पे अगर आप पिचहत्तर अस्सी से ऊपर ही रहते हैं तो आपके लिए अच्छा होगा, आपको आगे जाके दिक्कतें नहीं आएंगी। और अगर आप GATE में मान लो आपका थर्ड ईयर में क्रैक नहीं होता है GATE किसी कारणवश, तो आप फिर से GATE की तैयारी करें, लगे रहें, मैं कहूँगा कि फाइनल ईयर में तो आपका निकल ही जाएगा अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं। अब आप आ चुके हैं फाइनल ईयर में दोनों ही बच्चे, अब आप ऑफ कैंपस के लिए अप्लाई करें या ऑन कैंपस के लिए अप्लाई करें। मोस्ट प्रोबेबल है अगर आपने ये roadmap फॉलो किया है कि कोडिंग, प्रोजेक्ट्स वगैरह, और उसके बाद आप पजल वगैरह सॉल्व कर सकते हैं, उसके लिए रेसिस्टेंट डिजाइन थोड़ा बहुत, अगर आप इन चीज़ों को कर लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका प्लेसमेंट हो ही जाएगा कहीं ना कहीं, और वो भी अच्छी खासी कंपनी में अगर आपने मेहनत करी है सच्ची। और अगर आप GATE में हैं तो अगर आपने अच्छे से पढ़ा है GATE, ठीक है, आपने टेस्ट सीरीज अच्छे से लगाई है, आपने क्वेश्चंस अच्छे से लगाए हैं, आपने अपने नोट्स अच्छे बनाए हैं, तो मैं आपको कहता हूँ कि आपकी रैंक तो आनी ही आनी है। अब ये मत सोचना कि बहुत सारे बच्चे हैं, ये स्टडी तो लाखों बच्चे सुनेंगे, हजारों बच्चे सुनेंगे तो सबके सब टॉप मार जाएंगे। देखो ऐसा नहीं होने वाला। आप में से सौ लोग भी अगर मुझे सुन रहे हैं, आप में से मात्र दो तीन लोग ही इस चीज़ को अप्लाई करने वाले हैं, तो ये भी चीज़ें भी ध्यान रखें, क्योंकि ज्ञान बहुत ईजिली मिल जाता है, लेकिन जब उसको इंप्लीमेंट करने का टाइम आता है वहाँ पे सबके लिए एक बहुत ही टफ पड़ता है। तो मैं यही मैं आप engineer को बोलना चाहूँगा। देखो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, मुझे बीटेक कंप्लीट करे दो तीन साल हो चुके हैं। अब मैं देखता हूँ अपने दोस्तों को कि वो गारंटी प्लेसमेंट वाले कोर्सेज में ले रहे हैं ताकि उनको एक अच्छा खासा पैकेज लग सके। अगर वो अपना वो समय उधर गलत चीज़ों में व्यर्थ ना करते और थोड़ा बहुत पढ़ाई कर लेते तो ईजिली प्लेसमेंट लग जाता। अब ये टोटली आप पे है कि अगर आपको बीटेक में मेहनत करनी है या बीटेक के बाद मेहनत करनी है, ये टोटली आपका गेम है कि आपको कब मेहनत करनी है। लेकिन ये मैं आपको बताऊंगा, जितनी जल्दी मेहनत करना शुरू करोगे, जितने जल्दी कंसिस्टेंसी अपने अंदर लाओगे, उतना फायदा आपको होगा। लेकिन अगर आप एक बार पास आउट हो जाते हैं, आपके ऊपर फैमिली का प्रेशर होगा, ठीक है, बेरोजगारी का प्रेशर होगा। मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, आप हैंग आउट करने नहीं जा पाओगे अपने दोस्तों के साथ बाहर, इतना मुश्किल हो जाता है। मैं आपको सच बता रहा हूँ, अगर आप जाओगे ना बाहर, कि मैंने अपने दोस्तों के साथ भी ये चीज़ फील करी है, वो आउट फील करते हैं बहुत ज़्यादा, कि अगर आप जा रहे हैं अपने दोस्तों के साथ, सबकी जॉब लगी है और आपकी नहीं लगी है, तो आपको लगता है यार, आपको थोड़ा अजीब लगता है। ये आपको रियलिटी बता रहा हूँ, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बता रहा हूँ। अगर आपके अगल बगल भी बहुत सारे भैया दीदी होंगे जो ऐसे होंगे जिनको बहुत ही गंदा लगता होगा, जो अभी डिप्रेस सा फील करते होंगे, ठीक है, तो वही मैं आपको उन चीज़ों से बचाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप वो गलती ना करें, आप भी उस तीन परसेंट बच्चों में आ सकते हैं जो जॉब लेने गए थे। अगर मैं पंद्रह लाख का तीन परसेंट भी निकालूं जिनको अच्छी खासी जॉब मिलती है, तो चालीस पैंतालीस हजार जॉब्स अभी भी अच्छी खासी जॉब्स हैं। वरना आपको सर्विस बेस्ड कंपनी में जाना पड़ सकता है जहां पर आपका पैकेज तीन साढ़े तीन लाख का होगा। वो पैकेज पिछले दस पंद्रह साल से चेंज ही नहीं हुआ है। अब महंगाई कहां से कहां बढ़ गई है। तो आपको ये चीजें अपने दिमाग में बना के रखनी है। अगर अभी मेहनत कर लोगे तो सब कुछ सही हो जाएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं आपके क्वेश्चन का जवाब हमेशा देता हूं। कोई भी डाउट हो, छोटा हो मोटा हो, ठीक है, पूछो तभी आंसर मिलेगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye।
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.